मित्रो जय माता दी आप देख रहे हैं धर्मसिक्षा धर्मसिक्षा में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं आज का संपून रासी फल लेकर ये संपून रासी फल है मंगल वारी आने की 27 अक्टूबर 2020 का अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संबत 2017 आज मि सुबा के 9 बज कर 16 मिर्ट तक रहने वाला है उसके बाद पूरू भाद बाद नशेतर आड़म हो जाएगा व्रत्योहर में आज है एक आदसी का व्रत वित्रो अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है एक एक मोर्दों के बाएम जानना है तो डिस्क्र समय असुब समय दिसासूल सुब खा दिया रासी उनसार क्या खाते पतात आपके लिए आज सुब रहेगा रासी उनसार कौन सा रंग आपके लिए सुब रहेगा और रासी उनसार कौन सा अंक आपके लिए सुब रहने वाला है यानि कि आपके लिए आज का लगी नमर क्या रहने वाला है तो वीडियो में हमाई साथ अंतक बने रहें और संपुन रासिफल की वीडियो का लाव उठाईए वीडियो पसंद आए तो लाव जोड करें साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में यानि की कमिट वक्स में जह माता दी तो जोड लिखें वित्रों आज का रासिफल आपको बताना आरहम करूं उससे पहले आए एक नेजर डालते हैं आज के गरहों के स्तेथी पर क्योंकि गरहों की स्तेथी पर ही पूरा का पूरा रासिफल निर्भर करता है है आज राहु विर्षचिछासी में सुख्र कन्यारासी में सुड़ी बुध्ध के साथ तुला र बात करेंगे पली रासी मेश रासी की मेश रासीम चंद्रमाज तीसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसरूप आज कहीं आपके लिए अच्छा रहने वाला है आज आपको मान समान मिलेगा साथ ही आपको यस केर्थी और लाव की प्राप्ति भी होगी बुजुर्कों और मित्रों के साथ आपका दिन अनन्द में बीटेगा साथ ही अपने पत्नी और बच्चों के साथ आपका समय अच्छा बीटेगा किसी प्रिये व्यक्ति से मुलाकात होने की संभावना बन रही है कारिय स्थलप परिश्रम के अनरूप लाव की प्राप्ति आपको होगी कीमती वस्तुओं को समाल कर रखें क्योंकि आज उनके खोने का भाई आपको बना रहेगा आज नया काम करने के लिए भी अच्छा दिन आपके लिए है बात करेंगे व्यापार और धनकी तो व्यापार और धनकी दिश्टी से आज के अपके लिए चार रहने वाले है आज और धनकी जात्कों को थोड़ी बहुत परिशानी का सामना करना पर सकता है खास करके जोरों का दर्द उन्हें परिशान कर सकता है तो अपना ख्यार लखें बात करेंगे प्रेम समन की तो आज पती-पत्नी के बीच प्रेम समन अच्छा बना रहेगा समन्ध हों में मधूरत भी बनी रहेगी अपने जीवन साथी के साथ समय विताएं ये आपके प्रेम समन्द के लिए अच्छा रहेगा आज की निगर अंकुरित अनाज अपने खादेपदार्थ में सामिल करते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाल रंग और आप बात करेंगे अब विरिश्रासी की, विरिश्रासी मुचंद्रमा आज चोथे अस्थां में विराजित है जिसके फ्रसुरुप आज आपके घर तथा कारी अस्थाल में वेटर बाता बर्ण दाने से आपको काफी प्रसंता होगी, मित्रों या पडिवार के सदस्यों के साथ मो देंगे तो आपके सहीयोगी भी आपसे नाराजाज हो सकते हैं नोगरी करने वाले जातकों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है उच्छ पतादिकारी आपके कारी की सरहना कर सकते हैं सरकारी कारियों से आपको सफलता भी मिलेगी अपनों से मनमटाव होने की संभावनावी बन रही है तो उनसे अच्छे समन्द बना के रखें बात करेंगे व्यापार और धनकी तो आज रोजगार के प्राप्ति का प्रियाज सफल रहेगा नोकरी करने वालों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है व्यापारी वर्ग आज थोड़ा समल कर रहे है विद्यार्थी की बात करें चंद्रमा के चोथे बाव में होने के कारण आज आपका मन अप्यक्छाकरी ज़्यादा चंचल रह सकता है पढ़ाही सब का ध्यान भटकेगा तो अपने पढ़ाही पढ़ी मन लगावे है सफलता की पाप्ति आपको इसी से होगी स्वास्त की बात के स्वास्त के द्रिष्टी से आज करें आपके लिए सामाने रहने वाला है अपने आपको मोस्मी व्यानियों से और महामारी से बचा के रखने का प्रियास जोर करें प्रेम समंद की बात के तो आज के लिए आपके प्रेम समंदों में थोड़ी खटास उत्पन हो सकती है जीवन साथी के साथ कुछ मतवेद उगर कर सामने आ सकते हैं मत्वेदों से बचे आपको अपने प्रेम समन्धों के परति सचेत रहना चाहिए हो सकता है आपको जीवन साथ ही आपको आज प्रयात समय ना दे पाए तो उन्हें समझने का भी प्रयास जोरू करें आज कि नगर जो या जो से बनी हुई चीज़े खाएंगे तो आपके आज का सुबरंग गुलावी रंग और आपके लिए आज का लखी नंबर पांच रहने वाला है बात कहेंगे मिथुन रासी की मिथुन रासीम चंद्रमा आज पांच में स्थान में विराजित है जिसके प्रसरूप आज आपको अपने जीमेदारियों को समझने की आविश स आज करिनाप के लिए बहुत ही सक्रिये और लोगों से मेल जोलवड़ा रहेगा आज अपनी उत्साह में कमी तो बिलकुल भी ना आने दे उत्साह में कमी के कारण आज आपके कारी प्रभावित हो सकते हैं इसका प्रभाव वेबसाइट छेत में भी आपको देखने को मिले जाता लाव के लिए आपको अपने कारी परणाली में सुधार करने की आवश सकता है कुछ राजगिये सहयोग मिलने के विसमामना बन रही है संतान के साथ मध्भेद उत्पन हो सकते हैं तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना चाहिए आज कोई भी महतपूर निर नहीं बहु को मिलेगा आपके व्यापारिक पर्ति दंदी आज सांत रहेंगे विद्यार्थी की बात कहें तो विद्यार्थियों कोली आज का दिन सामाने रहने वाला है मेनत करें सफलता आपको जरूर मिलेगी स्वास्ति की बात कहें तो आज आपको थाकान और अलस्य का अनभव हो सक सकती है आज की निगर दही अपने खात्य पतार्थ में सामिल कहेंगे तो आपके लिए आज का सुबरंग औरेंज कलर और आपके लिए आज का लकी नम्मर छे रहने वाला है बात किने करकरासी की करकरासीम चद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज उदार सोभाव का गलत फाइदा उठाया जा सकता है तो सचेत रहें आज आप काफी व्यग्र और चिंतित भी रह सकते हैं आज आपके खर्च बर सकते हैं तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंतन जुर रखें मिठी वानी वोले वानी पर सयम भी रखें वनना आज आज निवेस करते हैं तो पहले उनके बारे में गहराई से जानने की कोशिश करें कोई भी कदम उठाने से पहले विशिच सगी की सलाह जोड ले ले तभी कहीं निवेस करें विद्यार्थि की बात के तो विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामाने रहने वाला हैं आज के इन सोचल मीडिया में चादा समय की बरबार्दी ना करें अपने पढ़ाई-पढ़ाई ध्यान लगावें स्वास्त की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्त के परति साब्धान रहने की जरूरत है कप और पेट समंधी बिमारियां आपको परेशान कर सकती है तो अपने स्वास्त का ध्यान ज़रू रखें प्रेम समंध की बात कहें प्रेम समंधों के लिए आज करीं अच्छा रहने वाला है जीवन साथी से सामंजस से आपको बना कर रखना चाहिए वैसे समंध सामाने ही रहेंगे आज आज की नगर किसी भी प्रकार का साबुत अनाज अंकुरित करके खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग, महरून रंग और आपके लिए आज का लखी नमबर चाढ रहने वाला है बात करेंगे सिंगरासी की सिंग रासिम चंद्रमा आज साथमें अस्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज के इन आपके मान सम्मान में विर्दी होगी आज आज आपका समय मरोन जन में बीदेगा स्वाधिष्ट भोजन प्राप्त आपको हो सकता है दोस्तों और परिजनों के साथ कहीं घूमने या समय बिताने का मोगा आपको मिल सकता है आज आप जहां भी जाएंगे लोगों के बीच सब के ध्यान का केंदर बने रहेंगे व्यापार और धन की बात करें तो आज किन आपके लिए कारोबार के विस्तार के लिए और धन संग्रह करने की योग बन रहें परबल धनलाप के भी योग बन रहें आपके व्यापार में विर्धी भी होगी कारी छेतर में आपके कामकाज की सराहना भी होगी जल्दबाजी में फैसले ना करें इससे जीवन में आपको आगे पस्ताना भी पड़ सकता है विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्यम रहेगा फोन और सोचल मीडिया में अपना समय बरबाद ना करें मेनत करें सफलता आपको मिलेगी स्वास्त की बात करें तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा अपने जीवन साथी के स्वास्त के आपको आज ध्यान रखना चाहिए प्रेम समय की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम परसंगों के लिए अनकूल रहेगा आज आप अपने जीवन साथी को यह जरूर बताएं कि वे आपके लिए कितने कीमती हैं इससे आपके प्रेम समन सुद्रिड होंगे आज के लिए ब्रौन राइस ज्याने की पकाचाहल खाएंगे तो आपके लिए सूब रहेगा आपके लिए आज का सूबरन गोल्डन कलर और आपके लिए आज का लगी नंबर एक रहने वाला है बात किए कर्णे आरासे की कर्णियारसीम चंद्रमा आज आठवे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज बेकार के सोच में अपना समय और उर्जा आपका बरबाद हो सकता है तो उसका ध्यान रखें बलकि अगर सही दिशा में भी समय लगाएंगे तो उसका फायदा आपको मिलेगा भागीदारी वाले वेपसायों में निवेस करने से आज बचें आज किसी परकार का जोखी मिनाने से आपको बचना चाहिए आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने के दिने कुछ जातकों के लिए की गई यात्रा और निवेस आज सफल रहेंगे आपके द्वारा किये गए कारी से आपको यस और किर्थी की प्राप्ती होगी परिवार में स्वहार्थ पुर्ण वातावरन भी बना रहेगा नोकरी और कामधंदे की जगा सहयोग्यों का सहयोग भी आपको मिलेगा खर्च आपका बढ़ेगा आज लोग आपकी वह परसंसा करेंगे जिसे आप लंबे समय से सुनना भी चाह रहेते बात करेंगे व्यापार और धनकी तो आज आपका ना चाहते वे भी फालतू का खर्च बढ़ेगा तो अपने बढ़ते वे खर्च पर नियंतन जोर रखें ये आपके व्यापार को प्रभावित कर सकते हैं विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन चिंचल रह सकता है आज आपका मन परहाई में कम लगेगा तो अपने परहाई पर आपको ध्यान देना चाहिए सफलत आपको इसी से मिलेगी स्वास्त की बात करें तो मामूली चोट और वाद व्याद से आपको हानी हो सकती है आज आपके स्वास्त में भी थोड़ा उतार चरहाओ आ सकता है तो अपने स्वास्त का ध्यान जोग रखें, मुश्मी विवानियों से बच कर रहे हैं प्रेम समंद की बात के प्रेम समंद हो में थोरे उतराच रहो आ सकते हैं, जीवन साथी से हलकी नोगजों की संभावना बन रही है, तो अपने प्रेम समंद का ध्यान रखें, आज की निगर दूद या दूद से बनी वी चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आप ज्यादा जूट बोलने से आज बचे हैं, इससे आपको आज नुक्सान हो सकता है, आपके द्वारा की एक एक कारी से आपको फाइदा होगा, अगर कहीं आप निवेस्ट करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, फिर भी निवेस्ट, हमेशा सुच समझ कर करना चाहि आज आपके सोभाव में भावकता और कानमुकता की अदिकता रहेगी, आज आपके मन में किसी प्रकार का भैवी बना रहेगा, मानसिक संतुलन बना के रखें, काम और घरवालों का दवाव, आज आपको थोड़ा गुसेल बना सकते हैं, आज के नियात्रा मनरंजन और थाबित हो सकते हैं. विद्यार्thy की बात करें, विद्यार्thy आज के लिए आज कि उत्तम रहने वाला है, विद्यार्thy आध्यान में अच्छा परदशन कर सकेंगे, तो महनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल ना रखें. स्वास्त की बात करें, तो आज आपको पेड़ share करें इससे आपके समंद बहतर होंगे आपको ज़ित है जिसके फ्रसफ आज सामें आपका मन उमंग से भरा रहेगा लेकिन आज आप थोड़े भावग भी हो सकते हैं किसी की बातने आपको ठेच पहुछ जासकती है तो ज्यादा भावनाओं में नाव हैं वरना आपके स्वाभिमान को भी खेसिस से पहुंच सकता है। कुछ जातकों के पैसे दूसरों पे खर्च हो सकते हैं जिससे घरलू जीवन में कुछ तनाओं का सामना करना पड़ सकता है। आपके जो भी प्रियेजन है वे आपके भरोसे और वादे की जरूत को आज महसूस करेंगे। व्यापार और धन की बात के तो व्यापार धन की दिश्टी से जोया तक नोकरी कर रहे हैं। उन्हें आज ओफिस में अच्छा महाल मिलेगा, कामकाज के अस्तर में भी सुधार होगा। व्यापार से समंदित आपको कहीं यात्रा पे जाना पर सकता है और ये आपके लिए लाब दैग भी रहेगा। तो यात्रा के मौके को हाज से ना जाने दे, इस मौके का फाइदा जरूर उठा होएं। आपके व्यापार के लिए आज अच्छा संयोग भी बन रहे है। विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज के इन मध्यम रहेगा, महनत करें सफलता आपको मिलेगी। स्वास्त की बात के तो भोजन और निंद में और निंदा रहेगी जिससे आपका स्वास्त थोड़ा ढगबगा सकता है अगर इससे बच करेंगे तो आपका स्वास्त ठीक रहेगा प्रेम समंद की बात करें तो प्रेम समंद के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है आज आपका प्यार और आपका जीवन साती कोई खोपसूरत साओ भार आपको दे सकता है आज की निगर दही अपने खादिपतात में सामीद करेंगे तो आपके लिए शुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग नारंगी रंग और आपके लिए आज का लखी नमर एक रहने व उनको आज सफलता की पापती हो सकती है अगर कहीं आप यात्रा पे जा रहे हैं तो आपके कारी बनेंगे अगर कोई पारिवारिक उल्जन है तो उसे सुलजाने का यह एक अच्छा समय है आज कि दिन आप अपने पारिवारिक रिष्टे नाते के उल्जनों को सुलजाने में भी कामियाब रहेंगे लेकिन कुछ भी बोलने से पहले सोच समझकरी बोलें किसी प्रेमी जवरों को मिलवाने में भी आप मददाज कर सकते हैं व्यापार और धन की बात करें तो वित्तिय महामलाव पर ध्यान देने की आवश सकता है आज कि आपके लिए काफी भाइदे म बना के रखना आपके लिए आवसक है विद्यार्थी की बात के तो साहित लेखन और कला के छेत्र से जुरेव विद्यार्थियों के लिए आज करीन अच्छा रहने वाला है सफलता मिलने की संभावना भी बन रही है स्वास्त की बात के तो स्वास्त के देश्टी से आज कर आपके लिए ठीक ठाक रहेगा लेकिन आज आज आपको संतान के स्वास्थ की चिंता रह सकती है तो अपने शंतान का ध्यान रखे। प्रेम समन्थ के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, आज आपको महसूस हो सकता है कि जीवन साथी के जीवन में आपके कितनी ज़रूरत है, आज के लिए निमबू, अपने खादे बतात में सामिल कहेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग फलसा ही रंग और आपके लिए आज का लकी निमबर नौ रहने वाला है, बात कहें मकर रासिकी, मकर रासिम चंद्रमा आज बारहवे अस्थान में विराजित है, जिसके प्रसुब अगर आप आपना दिन आज खुसनमा बनाना चाहते हैं, तो मानसिक तनाओ और जहन्जट भी कर सकते हैं, जहां तक मैं देख पा रहा हूँ, आज आपके बिगरे हुए सारे काम भी बनेंगे, आर्थिक योजनों के कारण आपकी परिशानिया कम होंगी, परिवार में भी सांती और आनंद का माहौल बन सकता है, व्यापार और धन की बात कहें हैं, तो नोकरी और व सकता है, जहां तक आज महनत करेंगे, उन्हें सफलता की प्राप्ती भी होगी, स्वास्त की बात कहें, स्वास्त के देश्टी से, आज के लिए अच्छा रहने वाला है, फिर भी अपने आपको मौस्वी बिमारियों से और महामारी से बचा के रखने का प्रियास जोर करें, प्रियम समन्द की बात कहें, तो आज आपको अपने गुस्षे का सामना करना पर सकता है, विवाह योग जातकों के लिए, आज के लिए उप्युक्त रहने वाला है, जीवन साथी से सामन्चत से बना के रखने का प्रियास आपको करना चाहिए, आज के लिए दूद या समस्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुब आज के इन आपको कहीं से सुभ समचार के पापती हो सकती है, दोस्तों और प्रियेजनों के साथ आपका दिन काफी अच्छा बीटेगा, किसी से कुछ उपहार भी आपको प्राप्त हो सकता है, लेकिन सचेत्रें आज ना सिब अजनबियों से, बलकि दोस्तों से भी सब्धान रहने की आपको जुरुत है, बाहर घुमने की योजना बन सकती है, सौधेश्ट बोजन करने का अउसर भी आपको प्राप्त आज हो सकता है, आज के इन आपके लिए कई तरह से फाइदे मन साबित हो सकते हैं, क्योंकि ऐसा लगता है कि कई चीज़ें आपके पक्ष में भी जाएंगी, आपको हर काम में सफलता मिलने की संभावना भी बन रही है, व्यापारों धन की बात के जो आतक नोगरी करते हैं, वे अपना कारी अच्छे तरीके से करें, क्योंकि आज आज आपके बॉस की नेजर आप पढ़ बात करेंगे विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है, आज विद्यार्थियों के लिए सफलता मिलने की योग भी बन रहे हैं, तो अपने मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें, सफलता आपको यही से मिलेगी, जीवसमन्त की बात क्या है? तो आज कि आपने जीवन साती को भाबनाटाँ दूर पर ब्लेक मील करने से बचे हैं. इससे रिष्टे आपके खराब हो सकते हैं. आपके और आपके जीवन साती के बीच कोई अजनभी नोक भुद का कारणाज बन सकती है. आज कि निगर ब्राउ जिसके प्रसुप आज आप कोट काचारी के मामले से जितना दूर रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा, मन में किसी प्रकार की बेचैनी और चिंताएं भी रह सकती है, मुआनी और विवहार में सयम रखना आवस्यक है, आज आप किसी बात को लेकर भावग भी हो सक सकते हैं, आज के खर्च पर नियंतन रखें, आज आपके खर्च बढ़ सकते हैं, कुछ यातकों को लंबा सभरते करना पढ़ सकता है, जो काफी भाग दोर भरा रहेगा, लेकिन साथ ही आपके लिए यह यात्रा फाइदेवन भी सावित हो सकता है, बात करेंगे व्यापार पर अनभवी लोगों की सला से ही करें, वरना आपको नुकसान हो सकता है, बात करेंगे विद्यार्थिगी, विद्यार्थियों के लिए आज के सामाने रहने वाले हैं, आज के सोशल मीडिया में ज्यादा समय की ब्रवादी ना करें, अपने परही पर ध्यान दें, स्वास् की बात के हैं तो आज के इन आपके वेवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहेगा जीवन साथी से सामंजस्य आपका बना रहेगा आज के अगर बादाम अपने खादेपतात में सामीर गएंगे तो आपके लिए आज का सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रहेगा आपके समय में कोई भी नियाकारी आप आराम करेंगे उसमें आपको सफलता हाट लगेंगी आज का असुप समय यानिकी राहुकाल रहने वाला है दिनके दो बच कर 12 मिर्ट से लेकर चार बच मुझकर 15 मेर तक इस समय में कोई भी लिया कारी करने से बीलकुल बचे हैं और सफलता लग सकती है आपको दिशास अब उत्तर दिसाम रहने वाला है उत्तर दिसाम में किसी भी खास पूरियों रहां से यात्रा करने से बचे हैं सुबहगा आजका गौर रहने वाला